ऑलमोस्ट दो वीक्स पहले iPhone 11 के लिए एप्पल ने iOS 17.1.1 का नया अपडेट रोल आउट किया था। दोस्तों, इस अपडेट में मैं iPhone 11 का Battery Review करके बताऊंगा कि कैसा अब चल रहा है। आपको मैं टोटली कंक्लूजन बताऊंगा कि ये मेरे दो हफ्तों की यूजेज में ये आईफोन कैसा परफॉर्म किया है। सो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के साथ। आप देख सकते हो पर्पल कलर में मेरा सिक्सटी फोर जी बी वेरिएंट वाला iPhone 11 है और मैंने इसको हर टाइम केसलेस यूज़ किया है, बिना केस के यूज़ किया है। सो ओवरऑल मेरे फ़ोन की हीट डिसिपेशन तो ठीक हुई, ओके हुई, हीटिंग इतनी ज़्यादा नहीं हुई, लेकिन मैं इसकी बैटरी से इतना ज़्यादा कह सकते हो कि मैं आ, खुश नहीं हूँ because इसकी गेमिंग में भी परफॉर्मेंस जो है इतनी कुछ खास रह नहीं गई है। iPhone 11 I don't know why बहुत ज़्यादा लैग करने लगा है। ज़रूरी नहीं इस अपडेट के बाद ही, लेकिन जस्ट यूजुअली ही मेरा फ़ोन जो है काफ़ी ज़्यादा लैग करने लगा है और बैटरी के केस में काफ़ी ज़्यादा बैटरी ड्रॉप करता है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो कि फ़ोन अभी 54% के ऊपर है। I don't know why कि मैंने बैकग्राउंड में भी कुछ टास्क वगैरह एक्टिव नहीं कर रखे और बिना सिम कार्ड के भी बहुत ज़्यादा बैटरी लूज़ कर रहा है। मेरे आईफोन की बैटरी हेल्थ शो नहीं हो रही है। सो अगर मैं आपको सिंपली बैटरी हेल्थ दिखाऊं तो बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग में मैक्सिमम कैपेसिटी वैसे 88% हेल्थ है और बैटरी हेल्थ मैंने Computer पर चेक भी की है, 88 ही 88 ही है। बैटरी हेल्थ तो ड्रॉप नहीं हुई, लेकिन जो फ़ोन है ना वो स्टैंड बाय में भी ठीक ठाक सी बैटरी लूज़ कर रहा है और यूजेज में भी पानी की तरह बहा रहा है बैटरी। सो क्या आपके केस में भी ऐसा ही है? Do let me in the comment section. अगर दोस्तों मैं आपको इसकी कंप्लीट बैटरी सेविंग टिप्स बताऊं तो दोस्तों मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, सो आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। iOS 17.1.1 का ये जो अपडेट है ना, इससे मैं कुछ खास ज़्यादा इंप्रेस नहीं हूँ because यहाँ पर स्क्रीन टाइम इतना कुछ ज़्यादा मेरे को मैं ले नहीं रहा iPhone 11 से, लेकिन फिर भी बैटरी जो है बहुत बैकग्राउंड में कंज्यूम हो रही है। लिटरली मैं इससे इतने ज़्यादा निराश हूँ कि iPhone 11 यूज़ करने का मेरा मन ही नहीं करता। लोकेशन सर्विसेज काइंड ऑफ अगर मैं चेक करूँ तो इतनी ज़्यादा पावर कंज्यूम नहीं कर रही, ये एप्पल शो करता है, लेकिन I don't know background में क्या चल रहा है या मेरे फ़ोन में कोई ख़राबी आ गई है या नहीं है। सिग्निफिकेंट लोकेशंस एक बड़ा रीज़न है, इसको आप ऑफ़ कर दो, मेरी तो यही रिकमेंडेशन है because background में ये बहुत ज़्यादा बैटरी को यूज़ करता है और आपके फ़ोन को भी ट्रैक करता रहता है। अगर दोस्तों आपने अलग-अलग मोड्स वगैरह ट्राई कर रखे हैं तो आप प्लीज़ उनको रीसेट कर दो, इससे आपकी केस में आईफोन की बैटरी हेल्थ बहुत जल्दी ड्रॉप हो जाने वाली है। यहाँ पर अगर आपने स्पेशली जनरल सेक्शन में बताऊँ तो आपको कीबोर्ड में अगर आपको ये ऑप्शन आपने ऑन कर रखा है ना हैप्टिक्स वाला, तो इस ऑप्शन को आपको ऑफ़ कर देना चाहिए। यहाँ पर साउंड एंड हैप्टिक्स वाले सेक्शन पर, यहाँ पर कीबोर्ड्स वाले सेक्शन पर आपको देखने को मिल जाएगा कीबोर्ड फीडबैक साउंड और हैप्टिक। कीबोर्ड हमें बैकग्राउंड में हम काफ़ी बार यूज़ करते हैं लेकिन हमें पता नहीं चलता कि हैप्टिक्स जो है ऑन है। ये छोटी सी चीज़ जो है बहुत ज़्यादा पावर कंज्यूम करती है हर बार। So I suggest you to go with the off mode here. Okay, so यहाँ पर आप देख सकते हो सीरी जो है हमेशा बैकग्राउंड में एक्टिवेटेड रहेगी। अगर मैं ऑफ भी करता हूँ तो अगर मैं बोलूँगा हे सीरी तो मेरा जो फ़ोन है ना वो वेक हो जाएगा। सो इससे जो है मेरा फ़ोन ऑलवेज जो है काम पर लगा रहेगा। सो आपको ये ऑफ़ करना है और सीरी की जो सजेशंस हैं इनको always searching for hey Siri इसको ऑफ़ रखना है। जैसे लिसन फॉर हे सीरी है Press side button to activate Siri, इसको आप इनेबल कर दो कि जब आपको ज़रूरत है तब आप सीरी एक्टिवेट कर लो, वरना आप इसे ऑफ रहने दो। लिसन फॉर हे सीरी, क्योंकि आपके जो तीन माइक्रोफोन्स हैं वन टू थ्री, तीनों की तीनों माइक्स जो हैं वो एक्टिवेट रहेंगे तो बैटरी ऑफकोर्स लूज़ होगी ही होगी। उसी के अलावा दोस्तों आपको जो है लो पावर मोड के ऊपर अपना आईफोन सेट करके रखना है जिस दिन आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। वैसे मोस्ट प्रोबेबली आप अपना लो पावर मोड 60 टू 70 या 80% के आसपास सेट कर सकते हो। ऐसा कोई भी मिथ या कोई ऐसा लॉजिक नहीं बनता कि मैं 100% पर लो पावर मोड क्यों सेट कर रहा हूँ, ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है। 100% पर भी मैं लो पावर मोड के ऊपर चल सकता हूँ और मैं twenty four by seven low power mode activate रख सकता हूँ। बस इससे फ़र्क ये पड़ेगा कि आपका आईफोन जैसे अपडेट्स वगैरह स्लो हो जाएंगे, बिकॉज लो पावर मोड में एप्पल जो है बैकग्राउंड टास्क को आईफोन जो है कम कर देगा, सो आपके बैकग्राउंड में टास्क नहीं चलेंगे, जिसके कारण आपकी जो बैटरी है वो ज़्यादा बच जाएगी। सो दोस्तों अगर आप लाइव वॉलपेपर्स यूज़ कर रहे हो उसको बंद कर दो। अगर दोस्तों आप सिंपली कैमरा में जैसे कैमरा बहुत यूज़ करते हो उसके साथ साथ आप कैमराज में हमेशा लाइव फ़ोटोज़ ही क्लिक करते हो तो उसमें भी आपकी ज़्यादा स्टोरेज और ज़्यादा बैटरी कंज्यूम होंगी। सो ये सारी चीज़ें जो है आपको ज़रूर चेक करके रखनी है और मेक श्योर कि आप अपने फ़ोन के साथ ओरिजिनल चार्जर ओरिजिनल केबल के साथ चार्ज करते हो और आपके फ़ोन में कोई डैमेज नहीं है कोई चीज़, क्योंकि अगर आपके फ़ोन में कोई शॉर्टिंग हुई ना आपकी बैटरी वैसे ही लूज़ होती जानी है, उसका कोई फ़ायदा नहीं है, चाहे आप बैटरी रिप्लेस करा लोगे फिर भी बैटरी ख़राब हो जानी है। So these were the simple tips to improve the battery life of iPhone 11 after the iOS 17.1.1. I hope guys आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching guys, thank you so much.